जैसा कि हम लोग को पता है, ये हर एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम में लगभग लगभग चार पाँच मार्क्स के इससे आता ही आता है। तो चलिए इसको पढ़ते हैं। और ये है क्या, हम लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं पार्ट्स ऑफ स्पीच में, है ना, noun, pronoun, verb, adverb, adjective सब पढ़ते आ रहे हैं। लेकिन आज जानेंगे हम असल में कि NOUN के बारे में फुल डिटेल्स में कि व्हाट इज़ NOUN एंड इसके रिगार्डिंग जो भी रूल्स हैं वो हम आज देखेंगे। तो चलिए, NOUN, NOUN को हम लोग हिंदी में कह देते हैं संज्ञा, ठीक है। अब ये संज्ञा है क्या, NOUN है क्या, व्हाट इज NOUN? तो जैसा हम लोग first second third fourth class में पढ़ते आ रहे हैं कि NOUN का मतलब होता है noun is the name of person, place और थिंग। बिल्कुल सही बात है। कहा noun is the name of person, place और थिंग। देखिए इसका यहाँ पे कहने का मतलब है NOUN किसका, कोई भी पर्सन का नाम, कोई भी प्लेस का नाम या फिर कोई भी थिंग्स के नाम, इसको हम लोग NOUN कह देते हैं। अब अच्छा, अब ये पर्सन का नाम को कैसे NOUN कहेंगे, प्लेस के नाम को कैसे NOUN कहेंगे और थिंग्स के, थिंग्स के नाम को कैसे NOUN कहेंगे। तो चलिए आइए देखते हैं एग्जाम्पल के साथ। जैसे कि अगर मैं पर्सन का एग्जाम्पल लेता हूँ राम, है ना, तो मैं एक लड़के के बारे में बात कर रहा हूँ, ठीक है। जैसे Ram is a good boy, मतलब हुआ राम जो है एक अच्छा लड़का है। तो अगर इस आपको इसमें क्या है, राम एज ए सब्जेक्ट है, लेकिन है क्या राम, NOUN है। क्यों? क्योंकि NOUN क्या है, हमने डेफिनेशन में देखा noun is the name of person. तो यहाँ से क्लियर हुआ, समझ में आया, Ram, Ram is a good boy. यहाँ पे जो है राम सब्जेक्ट है, लेकिन राम है क्या असल में, NOUN. चलिए बहुत अच्छा, इतना समझ में आया। तो क्या सर ये नाम, ये NOUN नहीं होगा? श्याम एंड मोहन बिल्कुल होगा। ये जो श्याम है और जो मोहन है बिल्कुल NOUN होगा, लेकिन यहाँ पे हम दोनों को एक साथ यूज कर रहे हैं। अब हम यहाँ पे ये लिखते हैं श्याम एंड मोहन आर या इज गुड स्टूडेंट। तो क्या सर ये वाला जो श्याम है और जो मोहन है ये NOUN नहीं होगा? ऐसा बिल्कुल नहीं है। श्याम एंड मोहन ये भी क्या है, NOUN है। क्यों? क्योंकि ये किस क्या है, noun is the name of person. और हमें श्याम और मोहन से पता चल रहा है ये क्या है, पर्सन है। चलिए बहुत अच्छा। तो सर यहाँ पे आर लगेगा इज लगेगा? तो आप लोग बताइए क्या लगेगा, जल्दी से सोचिए, बताइए क्या लगेगा। दो है, क्या है, सब्जेक्ट हमारा प्लूरल है, तो हम लोग क्या यूज करेंगे, आर। देखिए ये कंफ्यूजन बहुत रहती है टेंस, टेंस में। एक चीज़ आप यहाँ से क्लियर करके चलिए, वो आगे आप लोग को बहुत हेल्प करेगा। वो रूल क्या है कि अगर हम लोग का जो सब्जेक्ट है वो सिंगुलर होगा तो वर्ब जो होगा वो ऑलवेज सिंगुलर होगा, ये बात हमेशा याद रखिएगा। अब कैसे सर, ये क्या, ये क्या आपने लिख दिया, ये सब्जेक्ट जो है अगर हमारा सिंगुलर है तो वर्ब हमेशा सिंगुलर कैसे रहेगा? तो चलिए आइए एग्जांपल देखते हैं। जैसे मैंने लिखा सी इट्स, ये क्या है हमारा सब्जेक्ट, सी क्या है सिंगुलर, और जो हमारा इट्स है ये वर्ब का कौन सा फॉर्म है? वर्ब में we one में अगर हम लोग S C I S add कर देते हैं तो सिंगुलर वर्ब हुआ, तो क्या हुआ, सी इट्स, वह खाती है। तो यहाँ पे जो वर्ब जो आया वो क्या आया हमारा, सिंगुलर आया, इट्स। चलिए बहुत अच्छा, अब एक और एग्जांपल लेते हैं। इतना समझ में आया, नोट कर लेते हैं इस श्लोक को। चलिए अब जो है ये जो आपने बताया कि अगर सब्जेक्ट क्या है, अगर सिंगुलर है तो वर्ब हमेशा सिंगुलर आएगा, तो हमने इसका एग्जांपल देखा सी इट्स। क्या और एग्जांपल नहीं होगा? बिल्कुल होगा। सी रन या रन्स। अब बताइए यहाँ पे जो सी है वो रन होगा या रन्स हो जाएगा? जल्दी बताइए। मैंने वहां पे लिखा है कि सब्जेक्ट अगर सिंगुलर है तो वर्ब क्या हो जाएगा, सिंगुलर। तो जल्दी बताइए रन सिंगुलर है या रन्स? रन सिंगुलर है। तो क्या हमारा जो सही सेंटेंस है वो क्या होगा, सी रन्स। वेरी गुड, अब समझ में आया। उसी प्रकार से जो हमारा प्लूरल सब्जेक्ट होता है, प्लूरल जो सब्जेक्ट होता है उसके साथ जो वर्ब यूज होगा वो हमेशा प्लूरल होगा। ये रूल है, इसको आप लोग कहीं लिख लीजिए जल्दी से। अब ये कैसे हुआ, हमने उसका एग्जाम्पल देखा, अगर हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर है तो हम लोग उसके साथ वर्ब सिंगुलर यूज कर रहे हैं, बहुत बढ़िया। तो क्या यहाँ पे अगर हमारा प्लूरल सब्जेक्ट है तो यहाँ पे सिंगुलर वर्ब होगा? बिल्कुल नहीं, प्लूरल के साथ हमेशा प्लूरल होगा। जैसे कि you play या प्लेज, जल्दी बताइए यू क्या है हमारा प्लूरल सब्जेक्ट है, तो इसके साथ जो वर्ब यूज होगा वो कौन सा होगा, प्ले होगा या प्लेज होगा? इसके साथ जो वर्ब यूज होगा ये होगा हमारा प्ले। क्यों? क्योंकि हमने अभी बताया कि हमारा जो प्लूरल सब्जेक्ट है उसके साथ हमेशा प्लूरल वर्ब यूज होगा। चलिए ये सब तो एक कॉन्सेप्ट की बात हो गई।
ये सब तो एक कॉन्सेप्ट की बात हो गई है ना। अब हम लोग आगे देखते हैं कि हम लोग जो NOUN पढ़ रहे हैं वो असल में है क्या। NOUN हमारा जो मेन सब्जेक्ट है आज का, आज हम उसको क्लियर करेंगे अच्छे से कि NOUN को, NOUN में आप लोग को एक भी डाउट ना रहे, है ना। तो हमने जैसे यहाँ पे पढ़ा noun is the name of person, place और थिंग, तो हमने पर्सन का एग्जाम्पल देखा। अब ये प्लेस क्या है, है ना। तो प्लेस जैसे कि को-, कोई सा भी हो सकता है, दिल्ली, मुंबई, है ना, लखनऊ, ये सब क्या है, कोई भी प्लेस का नाम क्या है, वो क्या है, वो होता है हमारा प्लेस, है ना। जैसे कि दिल्ली, मुंबई, लखनऊ, ये सब क्या, कोई भी प्लेस का नाम जो भी हम लिख दिए उसको क्या हुआ, ये सब तो प्लेस का ही नाम हुआ ना। और वो क्या होगा, हमेशा एक ही होगा, एक नाम से एक, ऐसा नहीं बहुत भी हो सकते हैं, लेकिन use as a proper noun की तरह उनको हम करते हैं ना। तो हम आगे पढ़ेंगे कितने टाइप्स ऑफ NOUN है। तो यहाँ पे आपने देख लिया प्लेस क्या है, तो ये भी NOUN है। जैसे कि Delhi is are a big city. अब यहाँ पे है दिल्ली इज और आर अ बिग सिटी, तो दिल्ली से हमें पता लग रहा है कि जो इंडिया वाला जो कैपिटल है दिल्ली, हमें उसकी बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पे क्या होगा, वो क्या है, दिल्ली क्या है हमारा सिंगुलर है, तो यहाँ पे इज का यूज होगा। समझ में आया, क्लियर है। चलिए अब हम पढ़ते हैं कि ये थिंग्स क्या है। कोई भी वस्तु, टेबल, चेयर, फैन, ये सब जितने भी वर्ड्स हो गए ये सब क्या है, ये हमारा थिंग्स का नाम हो गया, तो इसको हम NOUN कहते हैं। क्या हुआ noun? Noun is the name of person, place और थिंग। बहुत अच्छा, हमने यहाँ तक देख लिया। तो क्या सर बस NOUN इतना ही है? बिल्कुल नहीं। क्या एग्जाम में यही आएगा? बिल्कुल नहीं। एग्जाम में जो आएगा हम लोग उसको अच्छे से देखते हैं। देखिए अब जो हमारा एग्जाम में जो आएगा उसको हम लोग देख रहे हैं। जैसे पहले काइंड देख लेते हैं, काइंड्स ऑफ NOUN। चलिए बहुत अच्छा। अब इसके देखिए काइंड्स कितने होते हैं। तो पहला हो गया हमारा प्रॉपर NOUN। अब प्रॉपर NOUN का मतलब क्या हुआ, मतलब नाम से पता लग रहा है प्रॉपर, मतलब कोई एक, है ना। जैसे कि हमारा कोई भी एक व्यक्ति विशेष का नाम, है ना, या फिर कोई भी एक क्या पर्टिकुलर पर्सन का नाम, पर्टिकुलर थिंग का नाम, या फिर पर्टिकुलर प्लेस का नाम, है ना। जैसे कि हमारा प्रॉपर NOUN से कोई भी पर्टिकुलर प्लेस का नाम, है ना, थिंग्स का नाम, या फिर कोई भी पर्सन का नाम, तो वो क्या होगा, प्रॉपर NOUN होगा। जैसे मैंने यूज किया यहाँ पे महात्मा गांधी, तो हमें पता है हम किसके बारे में बात कर रहे हैं, एक पर्टिकुलर एक व्यक्ति के बारे में बात कर रहे हैं। यहाँ पे महात्मा गांधी, यहाँ पे हम लोग क्या है, एक महात्मा, एक व्यक्ति के बारे में बात कर रहे हैं, एक पर्टिकुलर पर्सन के बारे में बात कर रहे हैं, है ना। अगर मैं यहाँ पे लिख दूं भगत सिंह, तो हम लोग इस यहाँ पे क्लियर है कि हम लोग एक पर्टिकुलर इंसान के बारे में बात कर रहे हैं, एक पर्टिकुलर व्यक्ति के बारे में बात कर रहे हैं, है ना। तो यहाँ पे हम लोग प्रॉपर NOUN. अच्छा, तो इसमें तो नेम हो गया हमारा, चलिए पर्टिकुलर नेम के बारे में बात कर लिया। अब प्लेस क्या होगा, तो प्लेस जैसा कि मैंने आपको पहले एग्जांपल बताया कि प्लेस के लिए आप क्या यूज कर सकते हैं, कोई सा भी, आप लखनऊ, आप जिस एरिया में रहते हैं, सपोज आप करोल बाग में रहते हैं, ये भी क्या है, एक प्रॉपर जगह, एक प्रॉपर जगह का ही तो नाम बता रहा है ना। ये जितने भी दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, बिहार, अब देखिए अब भी, अब बिहार है तो एक पर्टिकुलर स्टेट है, यूपी है तो एक पर्टिकुलर स्टेट है, है ना। उसी प्रकार से आप कोई भी आप प्लेस का नाम यहाँ पे यूज कर सकते हैं। तो क्या है, पर्टिकुलर प्लेस, मतलब कोई एक प्लेस। चलिए अब आता है हमारा थिंग्स। तो थिंग्स में आप कुछ भी डाल दीजिए, ए चेयर, अ फैन, है ना, उसमें हमें पता चल जाएगा कि हम एक पर्टिकुलर थिंग्स के बारे में बात कर रहे हैं। चलिए बहुत अच्छा, और क्या क्या हो सकता है बताइए जल्दी जल्दी। जैसे कि हमारा क्या अर्थ नहीं हो सकता है, जुपिटर नहीं हो सकता है, सन नहीं हो सकता है, है ना। ये भी सब तो क्या है, एक ही एग्जिस्ट करता है ना, ऐसा तो नहीं अर्थ दो आ, आ गए अभी तक, है ना, नहीं है ना। सन, अर्थ, ये सब क्या है, एग्जाम्पल है किसके, बट किसके, प्रॉपर NOUN के। प्रॉपर का मतलब हुआ कोई पर्टिकुलर प्लेस, थिंग्स, है ना, या फिर कोई पर्सन। हमने एग्जाम्पल देखा पर्सन का, महात्मा गांधी, भगत सिंह, है ना, फिर हमने प्लेस के बारे में देखा और फिर हमने थिंग्स के बारे में देखा। चलिए बहुत अच्छा, तो क्या बस इतना ही है NOUN? बिल्कुल नहीं, और क्या क्या हो सकता है, जल्दी जल्दी आप लोग ढूंढिए जल्दी। अब देखिए, अब हम लोग नेक्स्ट जो पढ़ रहे हैं वो हम लोग पढ़ रहे हैं क्या, कॉमन NOUN। अब ये कॉमन NOUN है क्या, चलिए आप लोग थोड़ा सा सोचिए मन में, ये कॉमन NOUN है क्या, मतलब नाम से ही पता लग रहा है कॉमन टू एवरी पर्सन। क्या, कॉमन टू एवरी पर्सन। अच्छा, तो अब कॉमन टू एवरी पर्सन कैसे है सर, है ना, कॉमन टू एवरी पर्सन कैसे है बताइए, सोचिए।
बताइए। जैसे कि अगर मैं बोलूं बॉय, है ना, या फिर गर्ल, है ना, या फिर टीचर, मतलब बॉय का मतलब है कि यहाँ पे कोई भी हो सकता है, है ना। गर्ल का मतलब है कि मैं एक पूरी कम्युनिटी को बता रहा हूँ, कॉमन है, है ना। टीचर, टीचर में भी कोई भी हो सकता है, है ना। तो ये सब क्या हो गए हमारे कॉमन NOUN हो गए। चलिए बहुत अच्छा, समझ में आया? नहीं समझ में आया? आ गया ना। जैसे कि हम लोग यहाँ पे स्टूडेंट भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये रहा हमारा कॉमन NOUN. चलिए, क्या तो बस कॉमन NOUN ही होता है, हमने प्रॉपर NOUN पढ़ा, इसमें पर्टिकुलर व्यक्ति के बारे में बात हो रही थी, ये हमने पढ़ा कॉमन NOUN, है ना। तो और क्या क्या NOUN है, तो एक आता है हमारा कलेक्टिव NOUN, है ना। चलिए अब कलेक्टिव NOUN है क्या? कलेक्टिव NOUN, कलेक्टिव NOUN है क्या? ऐसे कि जैसे कि आप लोग देखिए, जिस जो भी आप लोग का पार्ट्स है उसी में कहीं ना कहीं पूरे मीनिंग छुपा छिपी हुई होती है हर एक किसी भी सेंटेंस की या फिर किसी भी रूल्स की, है ना। तो जैसे कि हमने प्रॉपर NOUN पढ़ा तो उसमें पर्टिकुलर से हम समझ जाएँगे, हमने कॉमन पढ़ा, है ना, उसमें मतलब कॉमन टू ऑल, जैसे बॉयज गर्ल स्टूडेंट कुछ भी, है ना, एनिमल्स कुछ भी। अब हम लोग पढ़ रहे हैं कलेक्टिव NOUN. कलेक्टिव मतलब इसको हिंदी में कहते हैं समूह। तो समूह हिंदी में इसका एक्चुअल मीनिंग होता है समूहवाचक संज्ञा, आपने पढ़ा होगा छोटे क्लास में। तो अब क्या है समूह, क्या क्या हो सकता है, जल्दी बताइए। जैसे कि अगर मैं एग्जांपल ले लूं क्राउड का, मॉब का, है ना, मतलब ये सब क्या है, एक पूरे ग्रुप है, मतलब मैं एक ग्रुप की बात कर रहा हूं, है ना। इसमें कोई स्पेसिफिक पर्सन है क्या? नहीं है। कॉमन टू ऑल है क्या? वो भी नहीं है, है ना। कलेक्टिव मतलब एक पूरी ग्रुप, ग्रुप की बात कर रहा हूं, जैसे कि क्राउड हो गया, मॉब हो गया, या फिर फ्लीट हो गया, मतलब किसी भी चीज का एक झुंड, है ना, या फिर मॉब हो गया, जैसे कि हमने एग्जांपल में देखा। तो क्या है ये कलेक्टिव NOUN है, मतलब ये हमेशा प्लूरल रहेगा, ये सिंगुलर कभी नहीं हो सकता है, है ना। क्योंकि अगर मैं कम्युनिटी बोलूं, कम्युनिटी कोई भी, तो एक कम्युनिटी में तो एक पर्सन होगा नहीं, एक से अधिक पर्सन होंगे, तो उसके लिए भी क्या होगा हमारा प्लूरल होगा, सिंगुलर नहीं होगा, मैंने पहले ही बताया है। चलिए कलेक्टिव हमने देख लिया, और क्या क्या हो सकते हैं, तो एक आता है हमारा एब्स्ट्रैक्ट। तो एब्स्ट्रैक्ट क्या हुआ, है ना, एब्स्ट्रैक्ट NOUN क्या हुआ, अब एब्स्ट्रैक्ट NOUN क्या हुआ? तो ये इजी है, बहुत इजी है। एब्स्ट्रैक्ट मतलब भाववाचक संज्ञा, है ना, भाव मतलब इमोशन। अब इमोशन क्या है? तो हैप्पी, खुश होना, है ना, दुखी होना, जो कि हम लोग हमेशा होते हैं, और, और भी बहुत सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं, है ना, और भी बहुत सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं। हैप्पीनेस इसी को हम कह दिए, हैप्पीनेस, है ना। तो जितने भी ऐसे चीज जिसको हम देख नहीं सकते हैं, फील कर सकते हैं, उसको हम लोग एब्स्ट्रैक्ट NOUN कर दिए। चलिए बहुत अच्छा, हमने चार तरह के देख लिए, है ना। अब हमारा जो लास्ट बच रहा है वो हमारा बच रहा है क्या? मटेरियल NOUN। मटेरियल NOUN। अब ये मटेरियल NOUN क्या है? जैसे हमें नाम से ही पता लग रहा है, कोई भी पदार्थ, जैसे कि सिल्वर, है ना, गोल्ड, मरकरी, ये सब क्या है? एक तरह के मटेरियल ही तो है। वुड, तो ये सब हो गया हमारा कौन सा NOUN? मटेरियल NOUN। तो हमने यहाँ तक देखा कि कितने NOUN के कितने पार्ट्स हैं, ये सब बहुत पहले से आप लोग बचपन में पढ़ते आ रहे होंगे, लेकिन क्योंकि हमें आप बस इतना ही सीमित नहीं है, आप लोग जब पढ़ते थे सिक्स सेवन एट नाइन्थ में तो इतना सीमित रहता था, लेकिन अब जो हम लोग पढ़ेंगे तो इसके साथ रूल्स पढ़ेंगे, है ना, क्या क्या रूल्स हैं, है ना। तो चलिए रूल्स हम लोग पढ़ते हैं एक एक करके, बहुत ईजी है, ध्यान से समझिएगा, है ना। रूल्स देखते हैं। रूल नंबर वन, है ना। अब ये है क्या? जैसे कि अगर कोई भी अनकाउंटेबल NOUN हो, जैसे कि मैंने आपको अनकाउंटेबल के बारे में पहले ही बताया है, है ना, अगर कोई भी अनकाउंट-, अनकाउंटेबल NOUN हो तो उसके आगे हम प्लूरल का यूज क्या करेंगे? नहीं करेंगे, हम लोग सिर्फ सिंगुलर का यूज करेंगे। चलिए आप लोग लिखिए इसको, जैसे कि, जैसे कि क्या है? इंफॉर्मेशन, है ना, और क्या हो सकता है? इंफॉर्मेशंस होगा या फिर इंफॉर्मेशन होगा, है ना। तो हमेशा इंफॉर्मेशन ही होगा और ये हमेशा क्या करेगा? सिंगुलर के साथ आएगा। चलिए बहुत अच्छा, और क्या क्या हो सकता है? एडवाइस, वर्क, है ना, वर्ड। अब ये क्या सर वो वाला वर्ड है, शब्द वाला? बिल्कुल नहीं, ये वर्ड है संवाद करना, मतलब कि आपने किसी को वादा किया है तो you have a word with him, है ना, आपने किसी को कोई बात कहा है, आपने किसी से कोई चीज डिस्कस की है, है ना, तो वो वाला वर्ड है वो, है ना, ये शब्द वाला वर्ड नहीं है, है ना। और क्या क्या हो सकता है?
है ना, एविडेंस, एम्प्लॉयमेंट, ये सब ऐसे वर्ड हैं जिसके साथ हमेशा क्या होगा, सिंगुलर होगा। बहुत अच्छा। और क्या हो सकता है, फर्नीचर, फ्यूल, है ना, फर्नीचर हो गया, फ्यूल हो गया, है ना, ये सब क्या है, हमेशा इनके साथ जो वर्ब यूज होगा वो क्या होगा, हमेशा सिंगुलर होगा। ठीक है, जैसे कि, जैसे कि एग्जांपल बताइए तो क्या सर जो हमारा जो रूल है, रूल नंबर वन, वो कहता है कि जो हमारा अनकाउंटेबल NOUN है उसमें उसके साथ जो हम लोग यूज करेंगे वर्ब, वो क्या होगा, हमेशा सिंगुलर होगा। ठीक, पहला रूल नंबर। दूसरा क्या कहता है, ये सब जो जितने भी वर्ड हैं, है ना, ये सब जितने भी जो वर्ड हैं इसके साथ, है ना, इनफाइनाइट आर्टिकल कभी यूज नहीं होगा। मतलब, है ना, इनफाइनाइट आर्टिकल कभी यूज नहीं होगा। चलिए ये क्या हम लोग देखते हैं, मतलब देखिए आप लोग, मतलब कि है इंडेफिनिट आर्टिकल कभी भी इन सब के सामने यूज नहीं होगा। ठीक है, आर्टिकल इनफाइनाइट नहीं, इंडेफिनिट। जैसे कि एन इंफॉर्मेशन कभी नहीं होगा, अ वर्ड नहीं होगा, अ एविडेंस, मतलब कि इसके पहले हम लोग इन जो भी इंडेफिनिट जो आर्टिकल है हम लोग उसका यूज नहीं करेंगे। करते हैं तो रेयर केस में वो हम लोग आगे पढ़ेंगे। ठीक है, पहला तो हमने पढ़ा कि वर्ब क्या होगा उसके साथ हमेशा सिंगुलर होगा, है ना। फिर हमने क्या पढ़ा, indefinite article is not before, not use before them. ठीक है, बहुत अच्छा। दूसरा हमने देखा ये जो यूज्ड होते हैं वो हमेशा प्लूरल वर्ब के साथ यूज होंगे, है ना। तो हम लोग एग्जाम्पल से पढ़ेंगे। जो हमारा तीसरा पॉइंट है ये used always with plural verb. ठीक है, बहुत अच्छा। अब एक जो और जो यूज आ रहा है इसके चार नियम है, है ना। तो सबसे लास्ट वाला हो गया, क्या हो जाएगा, जैसे कि मच और सम, है ना। अगर इसी में हमको प्लूरल दिखाना पड़ेगा तो हम लोग किसका, कौन सा वर्ड का यूज करेंगे, हम लोग जो यूज करेंगे अगर इसको प्लूरलिटी के लिए तो मैनी का यूज करेंगे।
है ना। जैसे कि मच और सम क्या हो गया, बहुत सॉरी बहुत एक डेफिनेट नंबर के लिए हो गया, है ना। लेकिन यहाँ पे क्या है हमारा मैनी हो गया, ये प्लूरल के लिए यूज करते हैं। जैसे कि कैसे, अब एग्जांपल क्या क्या होगा इसका, देखिए पहला हमने पढ़ा कि इंफॉर्मेशन, एडवाइस, वर्क, एविडेंस, fuel, है ना, या फिर और भी बहुत सारे वर्ड्स होंगे, इतना सफिशियंट है। तो आप उसमें वर्ब क्या होगा, हमेशा सिंगुलर होगा, बहुत अच्छा। इन सारे वर्ड्स के साथ जो यूज होगा वो ऑलवेज किसके, किसके साथ होगा, प्लूरल वर्ब के साथ होगा। ये भी हमें समझ में आ गया। चलिए और देखिए प्लूरल वर्ब क्या होगा, जैसे कि कोई भी वर्ब का जो एग्जिस्टिंग कंडीशन होता है, जिस कंडीशन में वो एग्जिस्ट करता है वो होता है हमारा प्लूरल। अच्छा, तो क्या ईट्स हमारा प्लूरल है? बिल्कुल नहीं, हमारा क्या है प्लूरल, ईट, है ना। गो, गोस नहीं है। तो ये समझ लीजिए पहले प्लूरल और सिंगुलर वर्ब क्या होता है, ठीक है। जो भी हमारा एग्जिस्टिंग कंडीशन में हो, बिना मतलब वर्ब में कोई हम छेड़छाड़ अगर ना करें तो वो जो वर्ब हमारा कहलाएगा वो कहलाता है प्लूरल, ठीक है। चलिए, तो हमने ये पढ़ा कि मच सम के बाद मैनी का यूज करते हैं, इसको नोट डाउन कर लीजिए। जैसे कि अगर मैं एग्जांपल दूं, he gave me an information. अब बताइए इसमें मिस्टेक क्या है, जल्दी बताइए। मैंने पहले क्या लिखा था रूल, हमेशा क्या होगा, वर्ब हमारा सिंगुलर होगा, ठीक है। चलिए बहुत अच्छा, used always with plural verb, ये भी सही, बहुत अच्छा। हमने एक और चीज बताया था कि हम लोग इंफॉर्मेशन से पहले मतलब कभी भी क्या करेंगे, कोई आर्टिकल का यूज नहीं करेंगे, नहीं करेंगे ना, तो क्या हो जाएगा, ये हम एन हटा देंगे, क्या हो जाएगा, ही गेव मी इंफॉर्मेशन, सही कर लीजिए। मतलब, मतलब यह हुआ कि अनकाउंटेबल NOUN है वो हमेशा सिंगुलर फॉर्म में ही यूज होगा, है ना। तो और हम लोग का दूसरा जो रूल था वो क्या था कि जो हमारा ये जो अनकाउंटेबल नाउन्स हैं जितने भी हो गए अनकाउंटेबल नाउन्स, उनको क्या नहीं कर सकते हैं, कोई भी इनडेफिनिट आर्टिकल का यूज, डिफिनिट आर्टिकल का यूज पहले हम नहीं कर सकते हैं, ठीक है। चलिए और भी एग्जाम्पल सोचिए, जैसे कि एक और एग्जाम्पल, you should be true to your words. चलिए अब इसमें बताइए मिस्टेक क्या है। अब इसका मतलब योर्स मतलब शब्द नहीं, मतलब आपने जो बात कहा है, आपने जो, जैसे कि सपोज कीजिए दो दोस्त हैं, है ना, पहला दोस्त दूसरे से वादा करता है कि मैं आपको अगले वीकेंड पे मूवी दिखाने चलूँगा, ठीक है, वो नहीं ले जाता है तो दूसरा दोस्त नाराज होके क्या बोलता है, you should be true to your words. तो यहाँ पे वर्ड्स का मतलब शब्द से नहीं है, यहाँ पे वर्ड्स का मतलब है एक वादा से, प्रॉमिस से, है ना। तो यहाँ पे हमने बताया था कभी भी जो अनकाउंटेबल NOUN है, है ना, वो हमेशा किसके सिंगुलर फॉर्म में होगा, प्लूरल फॉर्म में बिल्कुल नहीं होगा। तो यहाँ पे क्या, क्या होगा, वर्ड हो जाएगा, है ना, वर्ड्स नहीं होगा, गलत। समझ में आया? समझ में आया? इजी है। और एग्जाम्पल्स देखिए, और एग्जाम्पल्स देखिए, जैसे कि he was punished for many mischiefs. अब देखिए मिसचिफ्स ये भी क्या है हमारा, मैंने नहीं लिखा है तो आप उसमें नोट कर लीजिएगा मिसचिफ्स का। मिसचिफ्स क्या है हमारा, अनकाउंटेबल NOUN है, है ना, बिल्कुल है। चलिए बहुत अच्छा। तो अब मिसचिफ्स जो है उसके आगे क्या होगा हमारा, जो प्लूरल जो लगा है वो जो हमारा मेनी है वो नहीं होगा, क्या हो जाएगा, मच हो जाएगा। क्यों हो जाएगा, रूल्स पढ़िए, रूल्स मैंने बताया है, है ना, समझ में आ रहा है। तो क्या हो जाएगा, he was, he was punished for much mischiefs, है ना। चलिए बहुत अच्छा है, यहाँ तक हमें समझ में आया। अब, अब देखिए, अब इसी को हम अलग-अलग यूज कर सकते हैं। जैसे कि हमारा एडवाइस था, तो अब पीस ऑफ एडवाइस यूज कर सकते हैं, है ना, है ना। तो वो अगर हम उसके आगे और लगा करके, जैसे कि अ पीस ऑफ इंफॉर्मेशन, है ना, जैसे कि ऐसा नहीं है कि हम उसको सिर्फ मतलब, अ, एक ही फॉर्म में रखेंगे। अगर हम उसके, अगर मैं मान के चलिए कोई अगर खबरी है उसको एक इन्फॉर्मेशन देता है तो, तो ऐसा बोल सकता है कि give me a piece of information, क्या वो गलत हो जाएगा? बिल्कुल नहीं, बिल्कुल सही होगा, है ना। जैसे कि अ वर्ड ऑफ एब्यूज हो गया, है ना, तो उसके आगे क्या लगा रहे हैं हम, आर्टिकल लगा रहे हैं, पर वो सही है। क्यों?
क्यों सही है? क्योंकि वो क्या दिखा रहा है, एक पर्टिकुलर थिंग के बारे में बात कर रहा है, ठीक है। तो हमारा रूल नंबर फर्स्ट क्या कहता है कि अनकाउंटेबल NOUN हो अगर, क्या हो, जैसे कि हमने देखा अभी यहाँ पे अनकाउंटेबल NOUN हो तो उसके साथ जो क्या होगा, हमेशा सिंगुलर फॉर्म यूज होगा, बहुत अच्छा। दूसरा पढ़ा हमने, उसका जो वर्ब होगा ऑलवेज सिंगुलर होगा, ठीक है। और क्या होगा, वो यूज किसके थ्रू होगा, जैसे कि, और मैंने क्या बताया था, बताइए क्या बताया था मैंने, मतलब जो प्लूरल वर्ब होगा उसके साथ यूज्ड नहीं होगा। इसको लिख लीजिए, नॉट आगे लगा लीजिए यहाँ पे, मतलब ये जो प्लूरल वर्ब के साथ यूज बिल्कुल नहीं होगा, not use with plural verb, ठीक है। जैसे कि एग्जाम्पल्स हमने जो किए थे, मतलब इसके साथ जो होगा प्लूरल वर्ब, जैसे कि ईट या फिर गो, है ना, जो हमारा एग्जिस्टिंग कंडीशन में वो नहीं होगा, मतलब हमें इसमें सिंगुलर वर्ब लगाना पड़ेगा, है ना। तो पहला रूल हमारा वर्ब क्या है, सिंगुलर नहीं है, मतलब not use always with plural verb, मतलब प्लूरल वर्ब नहीं यूज होगा, क्या होगा, वर्ब की क्या हो जाएगा हमारा, सिंगुलर हो जाएगा। यहाँ पे आप नोट लगा लीजिएगा, हालाँकि मैंने, मैं बोल रहा हूँ वो गलत मिस्टेक से लिख, लिख गया, लिख गया था, मैं आपको शुरू से ही बोल रहा हूँ कि वर्ब क्या हो जाएगा हमारा, सिंगुलर हो जाएगा, मतलब प्लूरल नहीं होगा, है ना। तो ये सब आपके एग्जाम्पल्स हैं, है ना, इसको आप लोग देख लीजिएगा, इसको आप लोग खुद से कीजिएगा, बार बार कीजिएगा, प्रैक्टिस हो जाएगा, अच्छा आ जाएगा, ठीक है। अब हमारा जो दूसरा रूल जो हम पढ़ रहे हैं, रूल नंबर टू, वो क्या है, चलिए उसको भी देख लेते हैं। जैसे कि कुछ कलेक्टिव NOUN भी हम लोग यूज करते हैं, जैसे कि हमने पढ़ा था कलेक्टिव NOUN, है ना, हमने पढ़ा था कुछ कलेक्टिव NOUN, क्या पढ़ा था, कलेक्टिव NOUN. तो कलेक्टिव NOUN के एग्जांपल्स मैंने क्या क्या दिए थे, है ना, कैटल, ये भी क्या है, पोल्ट्री, क्लर्गी, है ना, कैटर, कैटल, कैटल मतलब हो जाता है हमारा मवेशी। जैसे कि कोई भी जानवर को अगर हम लोग, जानवर नहीं इन द सेंस जो हम लोग पालते हैं, कोई भी जानवर को हम अगर पाल लें, जैसे कि गाय हो गया, भैंस हो गया, है ना, गोट हो गई, ये सब क्या है, मवेशी ही है। तो जितने भी इसको हम यूज़ करने के लिए कैटल यूज़ कर देते हैं सबके लिए, ठीक है, बहुत अच्छा। और क्या हो जाएगा, ज्यूरी, मतलब ज्यूरी, है ना, और क्या क्या हो जाएगा, फैमिली, मोब, क्राउड, फैमिली, मोब, क्राउड, बहुत अच्छा। तो ये अब बताइए कि क्या कलेक्टिव NOUN, ठीक है, प्लूरल वर्ब के साथ ही यूज होगा हमेशा। जैसे कि अगर हम कैटल्स, अगर हम ये क्या है, ये जो कलेक्टिव नाउन्स हैं, ये सब जितने भी वर्ड्स हैं ये सब ओरिजिनली ही प्लूरल होते हैं। मतलब ये सब जो NOUN है वो सब क्या है, ऑलरेडी एक ग्रुप को शो कर रहे हैं, तो इसमें हमें एस या एस लगाने की कोई आवश्यकता नहीं है, ठीक है। क्यों नहीं है? क्योंकि ये ऑलरेडी एक किसको शो कर रहे हैं, ग्रुप को शो कर रहे हैं। नहीं समझ में आया? तो जो कैटल है, ज्यूरी है, ये मोब है, क्राउड है, है ना, ये सब क्या है, प्लूरल फॉर्म में है, ठीक है। पीपल हो गया, फॉल्क हो गया, और भी एग्जाम्पल लिख लीजिए, पीपल, फॉल्क, ये सब जो है इनके साथ हम लोग एस, इनको सिंगुलर बनाने की जरूरत, ये सब एग्जिस्टिंग कंडीशन में ही क्या है, प्लूरल है, ठीक है, है ना। अब जैसे कि, जैसे कि मैं एग्जांपल दूं, एग्जांपल से क्लियर होगा। Cattles are is grazing in the field. तो एक बात बताइए, हमने आपको पहले बताया ये सब क्या है, ऑलरेडी क्या है, प्लूरल फॉर्म में है, है ना। बहुत सारे फॉर्म, कैटल का मतलब कोई एक मवेशी तो होगा नहीं, या फिर कोई एक गाय घास को खा रही है तो वो क्या, उसके लिए तो हम कैटल यूज करेंगे नहीं। कैटल का मतलब है मवेशी जो कि बहुत सारे जानवर। तो इसके साथ तो पहली मिस्टेक ये है कि इसके साथ क्या होगा, इज बिल्कुल नहीं होगा, आर होगा, बहुत सही। और मैंने बोला है कि ये क्या है, कैटल है, मतलब इसमें एस या एस लगा के हम लोग कोई मिस्टेक नहीं करेंगे। तो ये इसमें क्या है, कैटल्स है, तो ये गलत, यहाँ पे क्या यूज होगा, कैटल। समझ में आया? अब, अब क्लियर हुआ, कैटल है, आर है, आर लगेगा, इज बिल्कुल नहीं लगेगा। ऐसा नहीं कि इसमें एस नहीं लगा हुआ है तो सर इसमें हम क्या लगा देंगे, इज लगा देंगे, बिल्कुल गलत। ये जितने भी मैंने वर्ड आपको लिखा है, cattle, jury, family, crowd, mob, people. अब जैसे फैमिली है तो क्या एक इंसान में से फैमिली बन जाता है? बिल्कुल नहीं बनता है, है ना। तो उसके साथ ये सब क्या है, एग्जिस्टिंग स्टेज में प्लूरल है, इसके साथ हम लोग कोई भी सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब या फिर सिंगुलर वर्ब का यूज नहीं करेंगे। बहुत अच्छा। और उसमें हम लोग एस या ई एस भी लगाने से बचेंगे। चलिए, ये रूल था हमारा रूल नंबर सेकेंड, ठीक, नोट कर लीजिए। अब एक और एग्जांपल देख लीजिए।
जैसे कि हमारे लोकसभा में कोई बिल लाया गया, ठीक है, उसमें बोला कि मेजोरिटी, मतलब जो उसमें जितने भी मेंबर्स थे उसमें से सबसे ज़्यादा जो मेंबर फेवर करती है बिल को, तो मेजोरिटी के साथ ई जाएगा या आर आएगा? मेजोरिटी क्या है? प्लूरल है, तो इसके साथ जो यूज होगा वो क्या होगा? आर होगा। समझ में आया? यही रूल है, ठीक है, यही हमारा रूल भी है। तो रूल नंबर सेकंड क्लियर हुआ। इसमें और सारे एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है, उसको भी हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। जैसे कि टीम एक और हो गया हमारा। टीम में आप एक बात बताइए, क्या टीम में बस एक ही लोग रहते हैं? नहीं रहते हैं ना, तो टीम को भी आज अब प्लूरल यूज करेंगे हम, ठीक है, बहुत अच्छा। और ये इसके रूल्स मैंने ऑलरेडी बता दिए हुए हैं, ठीक है। चलिए लिख लीजिए इसको, फिर हम लोग थर्ड वाला रूल देखते हैं। अब इसमें एक और एग्जाम्पल देख लीजिए। The police were posted all over the route, मतलब पुलिस जो वो जो मोस्ट वांटेड की जो स्टिकर है वो सारे रूट्स में लगाई हुई है, है ना, सारे जगहों पे लगाई हुई है, है ना। तो वॉज और यहाँ पे वेयर। तो अब बताइए पुलिस जो है उसके साथ हम लोग वॉज का यूज करेंगे या फिर वेयर का यूज करेंगे? अरे सर यहाँ पे पुलिस है, सिंगुलर है, तो हम लोग वॉज का यूज करेंगे, गलत। मैंने आपको पहले बताया कि जो पुलिस है वो एक नंबर को, अब पुलिस में से एक ही तो, एक ही लोग तो नहीं रहेंगे, उसमें बहुत सारे लोग रहेंगे, है ना। तो क्या है पुलिस क्या है हमारा एज अ प्लूरल यूज करेंगे उसको हमेशा, तो पुलिस क्या हो जाएगा, वेयर हो जाएगा। समझ में आया? Were, police were posted all over the road. अब समझ में आया, क्लियर हुआ? चलिए बहुत अच्छा। चलिए अब हम लोग देख लेते हैं एक थर्ड जो नंबर का रूल है वो है ना। अब देखिए डियर, फीस, ऑफस्प्रिंग, है ना, ये जो तीनों वर्ड्स हैं हमारे, क्या क्या, डियर, फिश, ऑफस्प्रिंग या फिर सीप, इसको हम क्या कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं बताइए? सिंगुलर और प्लूरल दोनों को यूज कर सकते हैं, बट कब? अगर इसमें का आगे का वर्ड चेंज कर दे। मतलब इससे कहने का मतलब यह हुआ कि जो हमारा डियर है, है ना, इसके आगे हम लोग अ डियर लगाएँ तो आगे का जो वर्ब होगा, हेल्पिंग वर्ब, वो क्या हो जाएगा, सिंगुलर हो जाएगा, अ डियर is. वहीं पे मैं इसको डियर यूज करूँ, है ना, और उसके आगे क्या लगा दूँ, अ नंबर ऑफ डियर, मतलब बहुत सारे डियर्स, है ना, जैसे कि सिप, जैसे कि सिप्स, है ना, जैसे कि हमारा क्या हो गया, सिप, जैसे कि sheep, S H I S H double E P, sheep, है ना, S H double E P S, sheeps are economically, economically useful, मतलब जो शिप है वह क्या होते हैं, इकोनॉ-, इकोनॉमिकली यूजफुल होते हैं, है ना, जैसे कि व्यवसाय के रूप में शिप का बहुत ही बहुत ज़्यादा यूज होता है, है ना। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे क्या हो जाएगा, मैंने आपको पहले बताया शिप, शिप क्या होगा, इसमें हम एस या ई एस लगाएँगे तो गलत हो जाएगा, है ना, तो जस्ट हम इसमें क्या होगा, शिप होगा, है ना, शिप आर इकोनॉमिकली यूजफुल, ठीक है। नहीं समझ में आया? मतलब इसका सिंपल मतलब समझ लीजिए, जो डियर है, फिश है, ऑफ स्प्रिंग है और शिप है, इसमें हम लोग एस नहीं लगाएँगे, ठीक है, तभी लगाएँगे एक पर्टिकुलर केस में जब हम आगे ये चीज़ डिफिनिट कर रहे हैं कि हाँ बहुत सारे, या फिर कोई, जैसे कि मैंने इन्फॉर्मेशन के ब-, बारे में बताया था, और पीस ऑफ इन्फॉर्मेशन हो सकता है, हालाँकि वो अनकाउंटेबल क्या है, अनकाउंटेबल NOUN है, लेकिन अ पीस ऑफ इन्फॉर्मेशन हम डिनोट करने के लिए लिख सकते हैं। उसी प्रकार से ये जो चार वर्ड्स हैं इनके साथ हम एस, एस, एस का यूज नहीं कर सक-, नहीं करेंगे। चलिए नोट कर लीजिए उसको। अब जैसे कि A sheep is grazing in the field, है ना। मतलब अब ये क्या है, गलत होगा ऐसा ही, हम यहाँ पे शिप्स का यूज नहीं कर रहे थे, हालाँकि यहाँ पे हम आर लगाए थे, बिल्कुल सही। अब हम यहाँ पे भी शिप को क्या रखेंगे, सिंगुलर फॉर्म में ही रखेंगे। क्यों? क्योंकि जो शिप है हमने रूल में पढ़ा, ये सब क्या होंगे, इसमें एस आई एस नहीं लगाएँगे, वो सब ओरिजिनली क्या होते हैं, ठीक है, समझ में आया। तो इसको नोट कर लीजिए, ये भी एग्जाम्पल है ना। अ शिप, हमने यहाँ पे आर क्यों नहीं लगाया, क्योंकि हमने यहाँ पे आर्टिकल यूज कर लिया है ना अ, जिसका मतलब क्या हुआ, हम एक पर्टिकुलर शिप के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। अब क्या होता है, नोट कर लिए। अब होता है some of the noun ending with S E I S, some of the noun ending, ending with क्या, एस ई आई एस। बहुत सारे जो NOUN होते हैं वो क्या किससे एंड होते हैं, एस ई आई एस के साथ होते हैं, ठीक है, बिल्कुल होते हैं। एग्जाम्पल सोचिए, आर यूज्ड विथ प्लूरल हो जाए या सिंगुलर, जल्दी बताइए। सिंगुलर वर्ब, क्या ये क्या है अब, मतलब अगर हम एस सी आई एस लगा रहे हैं तो उसमें कैसे वो हमारा प्लूरल वर्ब हो जाएगा, है ना। मतलब हम लोग क्या है, मतलब यहाँ पे देख रहे हैं कि अगर कोई भी NOUN S C I S के साथ एंड हो रहा है तो उसमें हम लोग क्या यूज कर रहे हैं, सिंगुलर वर्ब यूज कर रहे हैं, है ना। तो चलिए एग्जाम्पल देखते हैं इसका। जैसे कि एग्जाम्पल बताइए, एग्जाम्पल बताइए जल्दी से। जैसे कि मैथमेटिक्स, है ना, मैथमेटिक्स, फिजिक्स, है ना, ये सब क्या है हमारा लास्ट में एस से एंड हो रहा है ना, एस या एस से एंड हो रहा है, NOUN ही है, सब्जेक्ट का नाम है मैथमेटिक्स और फिजिक्स। लेकिन, लेकिन अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात क्या है कि मैथमेटिक्स है तो यहाँ पे आर नहीं बोल देंगे हम, यहाँ पे physics are is a boring subject. तो यहाँ पे अगर क्या यूज करेंगे हम, क्या बोला मैंने, सिंगुलर वर्ब, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इज होगा ना कि आर। समझ में आया? उसी प्रकार से जो मैथमेटिक्स है वो आर नहीं होगा, इज होगा, ठीक है ना। Mathematics is a logical subject, समझ में आया?
तो कुछ ऐसे नाउन्स भी हैं, हालांकि इसके लास्ट में एंड हो रहा है क्या, एस से, लेकिन उसके साथ हम लोग किसका यूज कर रहे हैं, सिंगुलर वर्ब का यूज कर रहे हैं। बहुत अच्छा। तो सर बस मैथमेटिक्स और फिजिक्स ही हैं? नहीं नहीं, बहुत सारे हैं, जैसे कि पॉलिटिक्स हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया, है ना, पॉलिटिक्स, इकोनॉमिक्स, स्टैटिस्टिक्स, पॉलिटिक्स है ना, इकोनॉमिक्स हो गया, है ना। तो अब देखिए पॉलिटिक्स भी क्या है, एंड हो रहा है एस से, इकोनॉमिक्स भी क्या हो रहा है, एंड हो रहा है एस से। तो क्या इसमें हम प्लूरल वर्ब लगाएंगे? नहीं, इसमें हम क्या यूज करेंगे, सिंगुलर वर्ब। ठीक है, बहुत अच्छा, समझ में आया। जैसे कि बहुत सारे एग्जाम्पल्स होते हैं, जैसे कि कोई बहुत सारे डिजीज होते हैं, जैसे कि मिजल्स, है ना, मिजल्स आपने सुना होगा, सुना है कि नहीं सुना है मिजल्स? मिजल्स, तो यहाँ पे मिजल्स आर या इज ब्रोस्ट डिजीज, मतलब मिजल्स जो है सबसे खतरनाक बीमारी है, है ना। तो यहाँ पे मिजल्स जो है उसके साथ हम लोग आर का यूज नहीं करेंगे, इज का यूज करेंगे। क्यों? हालांकि मैंने पहले ही बताया रूल क्या है कि बहुत सारे NOUN एस या एस से भी एंड हो रहे हैं, लेकिन उसके साथ हम लोग क्या लगाएंगे, सिंगुलर वर्ब लगाएंगे, है ना। तो politics, economics, mathematics, physics, statistics, है ना, या फिर अब तो वो सब क्या है, उसके साथ हम लोग सिंगुलर वर्ब देख रहे थे। चलिए अब कुछ डिजीज के नाम हो गए, जैसे मिजल्स, मिजल्स लिख लीजिए, मिजल्स नोट कीजिए, मम्प्स नोट कीजिए, mumps, M U M P S, rickets, rickets, है ना, इनके साथ भी हम लोग किसका यूज करेंगे, सिंगुलर का यूज करेंगे। समझ में आया, सिंगुलर वर्ब। चलिए, हालांकि ये एस ए एस के साथ एंड हो रहा है, लेकिन उसके साथ हम लोग क्या करेंगे, हाँ, सिंगुलर वर्ब का यूज करेंगे। गेम्स और स्पोर्ट्स, अब इसी के साथ, अब इसी के हम पार्ट देख रहे हैं ना, रूल नंबर हमारा कौन सा चल रहा है, थ्री का, इसी के पार्ट्स देख रहे हैं हम लोग। अब जैसे कि स्पोर्ट्स की बात कर लें, है ना, तो स्पोर्ट्स की बात लेते हैं, एथलेटिक्स, एथलेटिक्स, अब एथलेटिक्स है तो ये भी लास्ट में एस हो रहा है, एस आ रहा है, लेकिन इसमें हम लोग क्या यूज करेंगे, एस के साथ सिंगुलर वर्ब का यूज करेंगे, है ना, एथलेटिक्स, ये भी एक गेम है। Aquatics, A Q U A T I C S, है ना। हालांकि इसके लास्ट में ऐसे आई एस से एंड हो रहा है, लेकिन हम लोग हमेशा सिंगुलर वर्ब का यूज करेंगे, ठीक है। तो ये थे कुछ डिजीज के ना-, डिजीज के नाम देखे हमने, कुछ स्पोर्ट्स के नाम देख लिए, ठीक है। अब हम लोग देख ले रहे हैं किसके नाम, अब हम लोग देख ले रहे हैं टाइटल्स ऑफ द बुक, है ना। टाइटल जैसे कि आपने पढ़ा होगा नाइन्थ या टेंथ में नोवेल गुलिवर्स ट्रेवल्स, है ना, क्या है, गुलिवर्स ट्रेवल्स, है ना, पढ़ा होगा आप सभी ने, बहुत अच्छी नोवेल है, है ना। टेल्स फ्रॉम शेक्सपियर, है ना, Gulliver's Travels, Tales from Shakespeare, है ना। तो ये सब ऐसे बुक्स के नाम है, टाइटल्स किसी बुक के टाइटल के नाम है। हालांकि लास्ट में क्या एंड हो रहा है, एस से हो रहा है, लेकिन आर हम नहीं बोल देंगे, are a good book, are a, are good book, sorry are नहीं, नहीं आर अ गुड बुक, तो क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। क्या होगा, Gulliver's Travels is a, is good book, is a good book, ठीक है, क्योंकि गुलिवर्स ट्रैवल नॉवल एक ही है ना, तो हालांकि इसमें एस लगा हुआ है, लेकिन हम लोग यूज किसका कर रहे हैं, सिंगुलर का कर रहे हैं, इसका कर रहे हैं, ठीक है। तो हमने क्या देखे, डिजीज के देखे, फिर हमारा स्पोर्ट्स आया दूसरे नंबर पे, तीसरे नंबर पे हमारा आ गया क्या, टाइटल ऑफ बुक्स। याद रखिएगा एग्जाम में ऐसे ही पूछेगा, एग्जाम में क्या पूछेगा, athletics is are good for body. तो अब आपको यहाँ पे लिख दिया होगा उसने आर, तो आपको पहचानना है कि नहीं। हमने पढ़ा था NOUN में रूल नंबर थर्ड के जो स्पोर्ट्स वाले जितने भी सेक्शन है, हालांकि इसके साथ एंड हो रहे हैं, लेकिन उसके साथ कौन सा यूज होता है हमारा, सिंगुलर यूज करते हैं हम लोग, इज। समझ में आ गया, यही है, सिंपल सा है, कुछ इसमें रफ, रफ एंड टफ नहीं है। जैसे कि मैंने पॉलिटिक्स का एग्जाम्पल दिया था, तो हम लोग एक वर्ड बना सकते हैं पॉलिटिक्स से, Politics are is a dirty game, है ना। तो लेकिन हमने क्या बोला था, पॉलिटिक्स हालांकि एस के साथ एंड हो रहा है, लेकिन हम लोग यूज क्या करेंगे, is use करेंगे। आर अगर लिखा हो तो गलत होगा, इसमें बहुत कंफ्यूज बिल्कुल मत होइएगा, मैं ये बार बार कर रहा हूं और ये एग्जाम में भी आएगा, आता भी है, है ना। तो पॉलिटिक्स आर बिल्कुल नहीं होगा, क्या होगा, इज अ डर्टी गेम। समझ में आया? आर लगा देंगे तो अ कहां से लगाएंगे।
नहीं लगा सकते हैं, ऐसा नहीं है, कंफ्यूज मत होइएगा, है ना। Politics is a dirty game, समझ में आया? चलिए बहुत अच्छा। तो हमारा रूल नंबर थर्ड कंप्लीट हुआ यहाँ पे, है ना। रूल नंबर फाइव पे आ जाइए। अब रूल नंबर फाइव क्या कहता है, बहुत ज्यादा ही इंपॉर्टेंट है रूल नंबर फाइव। रूल कहता नंबर फाइव जो कहता है, इसके, इसके लिए हम लोग एक डेफिनेट सेक्शन बना लेते हैं, ऐसे आप लोग भी बना लीजिए, ठीक है। और हम लोग ये देखेंगे कि किसी भी वर्ड में एस लगाने मात्र से उसका होल मीनिंग चेंज हो जा रहा है। कैसे, हम लोग देखते हैं। जैसे कि अगर मैं लिखूं यहाँ पे वुड, तो ये यहाँ पे क्या शो कर रहा है, मटेरियल को, है ना। लेकिन इसी वुड में मैं वुड्स लगा दूं, एस लगा दूं, तो ये जो शो करेगा ये फॉरेस्ट को शो करेगा। याद रखिएगा हमेशा, जो वुड में के अगर पहले एस नहीं लगा वुड के बाद तो वो क्या शो कर रहा है, मटेरियल को। लेकिन अगर वुड में एस लगा दूं वुड्स, तो क्या हो जाएगा, फॉरेस्ट हो जाएगा। और इसमें हम लोग क्या यूज नहीं करेंगे, मैंने पहले बताया रूल नंबर फोर्थ में रिकॉल कीजिए क्या बताया था, सिंगुलर वर्ब, है ना। तो इसका अब वुड्स का कहीं यूज हो रहा है तो इसका मतलब ये नहीं कि आप उसमें हाँ प्लूरल लगा के चलिए आइए, वुड्स का मतलब फॉरेस्ट भी होता है, है ना। जैसे कि आर्म, है ना। जैसे कि हम एक और एग्जांपल ले लेते हैं वाटर का। वाटर क्या है, मटेरियल को शो कर रहा है यहाँ पे, लेकिन अगर मैं वाटर्स लिख दूं तो ये सी को शो करेगा, है ना, वाटर्स, है ना। अगर मैं वाटर सिंपल लिख रहा हूं तो ये क्या मटेरियल को शो कर रहा है यहाँ पे, लेकिन अगर वाटर में एस लग जा रहा है तो वो एक सी को शो कर रहा है, है ना। हमेशा ध्यान रखिएगा, ये छोटी छोटी चीज हैं, ये एग्जाम में यही इसी सबसे क्वेश्चन आएँगे। अब देखिए आयरन, यहाँ पे क्या है, मटेरियल है, लेकिन आयरन में अगर एस लगा देते हैं तो यहाँ पे चैन का सेंस देता है, चैन्स, ठीक है। चलिए जैसे आर्म भी लिख लीजिए, अगर मैंने आर्म्स इसमें लगा दिया तो क्या किसका सेंस दे रहा है? वेपन का, हथियार का, ठीक है। तो ये सब याद रखिएगा, भूलिएगा मत इन, इन सब वर्ड्स को, बहुत इंपॉर्टेंट है। एक, एक इसी तरह से हमारा एयर है, है ना, एयर, एयर क्या दिखा रहा है? एलिमेंट को दिखा रहा है। किसको दिखा रहा है? एलिमेंट को। अगर एयर में अगर हम लोग एयर्स लगा देते हैं तो क्या हो जाता है? नखरे दिखाना, ही सी गिव एयर्स। ये हमारा एक एयर्स क्या दिखाएगा? हमारे बिहेवियर को दिखाएगा, ठीक है। तो आप देख रहे हैं कि अगर हम लोग सिर्फ एस में डब्ल्यू वुड में है, अगर वुड्स कर दे रहे हैं तो वो एक पूरे फॉरेस्ट को दिखा रहा है। हम वाटर में अगर एस लगा दे रहे हैं, वाटर्स कर दे रहे हैं तो एक ओशन को दिखा रहा है। आयरन में अगर हम एस लगा दे रहे हैं तो एक चैन को बता रहा है, है ना। आर्म्स में अगर आर्म को हम लोग आर्म्स लगा दिए, एस लगा दिए तो एक वेपन, हथियार को बता रहा है। उसी प्रकार से अगर हमारा air, A I R air, air मतलब हवा एक होता है, वो एलिमेंट हुआ हवा, है ना। चलिए C O two, sorry O two, है ना। तो अब देखिए ऑक्सीजन क्या है, एयर में तो बहुत सारे मिक्सचर ऑफ गैसेज रहते हैं ना, तो वो अलग बात है। यहाँ पे आप उसमें ए I R S लगा दिए, मतलब एस अगर हम लगा रहे हैं तो क्या हो जा रहा है? बिहेवियर, मतलब नखरे दिखाना। समझ में आया? तो एस के चेंज से इतने ये सब वर्ड्स नोट कर लीजिए। चलिए नोट कर लिया आप लोगों ने, चलिए आप आगे पढ़ते हैं। अब कुछ ऐसे भी वर्ब्स हैं, rule number six, rule number six जो कह रहा है कुछ ऐसे भी वर्ब्स हैं जो प्लूरल होते हैं और उनके साथ हम कुछ ऐसे भी वर्ब, मतलब वर्ब अगर प्लूरल क्या है, अगर NOUN हो कोई भी चीज तो उसके साथ हम हमेशा प्लूरल वर्ब यूज करते हैं, ठीक है। जैसे कि एग्जांपल क्या क्या हो जाएगा, जैसे ट्राउजर्स, ठीक है, है ना, ट्राउजर्स मतलब कुछ ऐसे भी NOUN हैं जो प्लूरल की तरह यूज किए जाते हैं और उसके लिए प्लूरल वर्ब लगता है, ठीक है। जैसे कि हमारा ट्राउजर्स, ठीक है। और क्या क्या एग्जांपल हो जाएगा, जीन्स, है ना, क्या हो जाएगा, जीन्स, ट्राउजर्स, Jeans, trousers are is good या फिर jeans is are very stylish. अब यहाँ पे देखिए ट्राउजर्स है तो क्या प्लूरल NOUN है, तो उसके साथ हमेशा क्या है, जैसा रूल क्या है, प्लूरल NOUN के साथ हमेशा प्लूरल वर्ब लगेगा। तो प्लूरल क्या है, ट्राउजर्स है यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या लगेगा, आर लगेगा, इज नहीं लगेगा। उसी प्रकार से जीन्स है तो जीन्स इज वेरी स्टाइलिश नहीं होगा, जीन्स आर वेरी स्टाइलिश। समझ में आया? बस ये रूल है, है ना। अब इसके और भी कुछ वर्ड लिख लीजिए, सॉरी, और भी कुछ वर्ड आप लिख सकते हैं, जैसे कि आल्म्स। आल्म्स मतलब भीख देना, है ना। इसके साथ भी जो वर्ब यूज होगा वो हमेशा क्या होगा, प्लूरल होगा। ऑर्डर्स, प्रोसीड्स, ठीक है, नोट कर लीजिए पांचों एग्जाम्पल्स। और भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स होंगे। कस्टम्स, एक और लिख लीजिए कस्टम्स, है ना, कस्टम्स। और क्या क्या हो सकता है, प्रोसीडिंग्स, कार्रवाई चल रही है, प्रोसीडिंग्स। ये सब कुछ ऐसे हमारे प्लूरल NOUN है जिनके साथ हमेशा प्लूरल वर्ब यूज होगा, ठीक है। चलिए बहुत अच्छा, और भी रूल्स हम लोग देखते हैं, उसको नोट कर लीजिए। चलिए रूल नंबर सेवन देखते हैं अब हम लोग। चलिए अब हम लोग रूल नंबर सेवन देख रहे हैं। अब जैसे कि न्यूमेरिकल कोई भी नंबर डाल दे, है ना, न्यूमेरिकल नंबर, या उसके साथ हम लोग NOUN डाल दे, है ना, और ये जो NOUN एडजेक्टिव की तरह यूज ना हो रहा हो, ठीक है, हम कोई भी नंबर ले लिए उसके साथ क्या डाल दिए, NOUN डाल दिए।
और इसको हम प्लूरल में यूज नहीं करेंगे। कब नहीं करेंगे? जब ये जो NOUN है वो एडजेक्टिव शो नहीं कर रहा हो। कैसे? कैसे? एग्जाम्पल सोचिए आप लोग, जैसे कि ten day tour, ten day tour है ना, और टेन ईयर ओल्ड बॉय, इसमें हम लोग क्या देख रहे हैं, टेन है, मतलब दस दिनों का क्या है एक टूर, दस दिनों के आप कहीं टूर पे जा रहे हैं। तो यहाँ पे हमने क्या टूर्स कर दिया? नहीं किया। क्यों? हमने हमारा जो, अ, जो रूल है, रूल नंबर सेवन कहता है कि नंबर हो और उसके आगे क्या हो, NOUN हो। टूर क्या है, NOUN है। अगर उसको हम प्लूरल फॉर्म में यूज करेंगे कब? जब ये नाउन्स एडजेक्टिव शो नहीं कर रहा है, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे जो क्या है, टेन डे टूर, तो टेन डे टूर क्या है, टूर क्या हमारा NOUN हो गया, टेन डे दस दिन का है, तो क्या हम यहाँ पे टूर्स कर दिए? नहीं करेंगे, ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो टेन डे टूर, ठीक है, क्यों? क्योंकि रूल कहता है नंबर हो और NOUN हो और तो हमेशा प्लूरल यूज होगा। किसी भी NOUN के पहले अगर नंबर हो जाए तो सिंगुलर कभी मत लगाइएगा, है ना, क्या हो जाएगा, प्लूरल। अब जैसे कि a ten year old boy, ten year old boy, है ना, जैसे ये सब एग्जाम्पल है, है ना। फाइव रुपी नोट, क्या लिख सकते हैं, फाइव रुपी नोट, या नोट्स लिखेंगे, नो, नोट हो जाएगा या नोट्स हो जाएगा यहाँ पे। जैसे कि मैंने बताया अगर NOUN के आगे नंबर हो और NOUN यहाँ पे क्या शो, एडजेक्टिव शो ना कर रहा हो, है ना, एज एडजेक्टिव यूज ना हो रहा हो, तो NOUN के क्या यूज करेंगे, प्लूरल यूज करेंगे। जैसे फाइव रुपीज नोट्स नहीं होगा, क्या हो जाएगा, नोट हो जाएगा, है ना, फाइव रुपी नोट। तो ये हमारा था रूल नंबर सेवन, नोट डाउन कर लीजिए आप। और क्या हो सकता है, फाइव फुट लॉन्ग रूम, पाँच फुट लंबा रूम, है ना, फाइव फुट लॉन्ग रूम। नहीं समझ में आया? तो रूम्स नहीं हो जाएगा ना, हम किसी एक ही रूम के बारे में बात कर रहे हैं यहाँ पे, है ना। तो फाइव फुट लॉन्ग रूम्स नहीं होगा, रूम होगा। क्यों? क्योंकि हमारा फाइव क्या है, नंबर आ गया यहाँ पे, NOUN हो गया, तो हमारा जो यूज होगा हमेशा क्या होगा, प्लूरल। समझ में आया सभी को?
हमने क्या किया, टेन डे टूर्स, मतलब देखिए टेन डे टूर, हमने टेन डे टूर किया, टूर्स नहीं किया, क्यों? क्योंकि हम लोग यहाँ पे प्लूरल यूज नहीं करेंगे, है ना। जैसे कि दस दिन का बहुत सारा टूर नहीं हो सकता, आप दस दिन के एक टूर के बारे में बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे क्या हम प्लूरल यूज नहीं किए। उसी प्रकार से हमने क्या, और टेन ईयर ओल्ड बॉय, हम लोग क्या टेन ईयर, टेन ईयर अगर लग गया, दस साल लग गया, तो क्या बॉयज कर देंगे, ओल्ड्स कर देंगे? नहीं ना, हम लोग प्लूरल यूज नहीं किए, हम लोग सिंगुलर ही किए, है ना। फाइव रुपी नोट्स या नोट हो जाएगा, क्या हमने किया, नोट किया ना, क्यों? क्योंकि हमें अगर कहीं भी नंबर दिया हो, दोबारा यहाँ पे नोट कर लीजिए, कहीं भी नंबर दिया हो और NOUN आ रहा हो तो हम लोग प्लूरल का यूज नहीं करेंगे, ठीक। जैसे कि एग्जाम्पल में टू रुपी नोट, ठीक है, टेन डे टूर, तो हम लोग टूर्स नहीं करेंगे, टूर ही करेंगे। क्यों? क्योंकि प्लूरल का यूज नहीं करेंगे जहां पे नंबर NOUN हो, ठीक है। चलिए, मैं लिख रहा था वही, बस प्लूरल था, उसको प्लूरल को यूज नहीं करेंगे वहां पे था, ठीक है। चलिए, बहुत अच्छा, इसको नोट कर लीजिए। और क्या क्या हो सकता है, और क्या क्या हो सकता है बताइए। जैसे कि अब एक रूल कहता है, अब आपने हमने देख लिए इतने सारे रूल्स, है ना, और जो भी हमारे जो बच गए हैं रूल्स उसको हम लोग फिर नेक्स्ट क्लास में करेंगे, है ना। कुछ रूल्स बच गए हैं तो उसको हम लोग फिर ने-, नेक्स्ट क्लास में करते हैं। तो ये हमारा, ये याद रखिएगा हमेशा, ये रूल जितने भी रूल लिखवाए हैं सारे इंपॉर्टेंट है, बस छोटे-छोटे रूल्स बचे हैं दो-दो मिनट के, वो सब हमारा हो जाएगा। तो ये सब इससे, इससे ऊपर जितने भी क्वेश्चंस होगा मैं यहाँ पे कराऊंगा सारे क्वेश्चंस, तो आप लोग इतने रूल्स याद रखिए, ठीक है। चलिए, thank you.